नमस्कार, आप देख रहे हैं TV20 news और मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। आइए अब नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर।
वेदांता महोत्सव में गुरुवार को नर्सिंग की छात्राओं ने अपनी मेधा से मंच पर समा बांध दिया। छात्राएं सेवा के क्षेत्र में आने के लिए पढ़ाई कर रही हैं, लेकिन मंच पर सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति दी तो अतीत अभिभावक दोनों उनमें छिपी प्रतिभा को जान खुश हुए। इससे पूर्व कमिश्नर विजय विश्वास पंत और डीआईजी सुभाष चंद्र दुबे ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम का शुभारंभ किए। कमिश्नर ने कहा कि नर्सिंग की पढ़ाई का आयाम बहुत बड़ा होता है, इसे आय से ज़्यादा सेवा के लिए जाना जाता है। उन्होंने कहा कि महोत्सव जैसे आयोजन होने चाहिए, इससे बच्चों में छिपी मेधा उभर कर सामने आती है। इसे पूर्व लक्ष्मीरामपुर स्थित वेदांता नर्सिंग होम में सुबह से ही नज़ारा बदला बदला नजर आया। कॉलेज प्रशासन के साथ छात्राएं भी महोत्सव की तैयारियों में जुटी रही। कॉलेज की छात्राओं में रुचि अग्रवाल, रुचिरा डालमिया, पुष्पा यादव, गिरजा यादव इत्यादि ने कार्यक्रम को यादगार बनाने में सहयोग किया। कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि एसपी सिटी पंकज पांडे, ग्रामीण सिद्धार्थ के अलावा वेदांता ग्रुप के अध्यक्ष डॉक्टर शिशिर जायसवाल, निदेशक विशाल जायसवाल, आलोक जायसवाल उपस्थित रहे। क्या कुछ कहा विशाल जायसवाल ने, आपको सुनाते हैं।
देखिए, नर्सिंग जो प्रोफेशन है वो फ्लोरेंस नाइटिंगेल पे हमेशा जो है उन्हीं के द्वारा जो ये बनाया हुआ है नर्सिंग जो प्रोफेशन है, तो इसलिए इसमें क्रिसमस का बहुत बड़ा महत्व है। और वैसे भी हमारी भारतीय संस्कृति जो है हमेशा जो है किसी भी तरीके के फेस्टिवल को मनाने के लिए हमेशा जो है तत्पर रहती है। इसलिए जो ये हमारा वेदांता का जो ये महोत्सव है, इसमें हम क्रिसमस महोत्सव और वेदांता महोत्सव हर साल जो है इसी तरीके से जो है 23 या 24 को करते आ रहे हैं। इसमें आज के हमारे मुख्य अतिथि श्री विजय विश्वास पंत जी, मंडलायुक्त आजमगढ़ मंडल, और श्री सुभाष चंद्र दुबे जी, पुलिस उप महानिरीक्षक आजमगढ़ मंडल, additional SP Pankaj Pandey sir, Siddharth sir SPRA and major SP Pandey, सभी लोगों ने हम सारे बच्चों का और हम लोग का सभी लोगों ने उत्साहवर्धन किया। इससे क्या होता है, ये एक ऐसा नहीं है कि ये एक महोत्सव है, ये एक क्या है, एक कल्चरल एक्टिविटी है जो हम हमेशा बच्चों को कुछ न कुछ एक शिक्षा देती है कि ये सारी चीज़ें भी, क्योंकि आप कभी भी क्या होता है कि अगर आपको लाइफ में अपने सफलता पानी है तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ किताबी नॉलेज रखें, आपको इसके साथ साथ सारी एक्टिविटी, स्पीच है, बोलना है, वे ऑफ प्रेजेंटेशन है, स्टेज पे हम कैसे लोगों को फेस करेंगे, ये बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि एक डॉक्टर ऐसा प्रोफेशन होता है कि इसमें क्या होता है कि हम कभी भी पेशेंट को 50% जो है मेडिसिन का काम होता है और 50% जो होता है हम कैसे पेशेंट के साथ बिहेव कर रहे हैं, इसका बहुत बड़ा योगदान होता है। तो ये इन सब चीज़ों की इस सब तरीके के प्रोग्राम करने से ये बच्चों के अंदर एक मोटिवेशन आता है, एक शिक्षा आती है कि किस तरीके से हम लोगों को बिहेव करें। अभी हमारे बीच जो है विजय विश्वास पंत सर, मंडला आयुक्त sir, Subhash Chandra Dubey sir, उप पुलिस उप महानिरीक्षक सर ने, दोनों लोगों ने ये बच्चों को बहुत सारा मतलब चीज़ें बताई है कि अभी ये कोरोना काल जो हमें चल रहा था, हम आप जो नॉर्मल सभी लोग सामाजिक हैं, सभी लोग पीछे थे, लेकिन सबसे ज़्यादा रिस्क किसके पास था? डॉक्टर के पास। बल्कि पुलिस उप महानिरीक्षक महोदय ने ये बताया कि हम डॉक्टर को भी उतना नहीं मानते हैं जितना पैरामेडिकल स्टाफ है, क्योंकि डॉक्टर क्या है, डॉक्टर तो प्रोटोकॉल लेके दूर से अपना कर दिया, लेकिन पेशेंट के पास कौन है? पेशेंट के पास हमारे ये पैरामेडिकल स्टाफ है। तो उनसे हमारे बच्चों का बहुत ज़्यादा जो है मनोबल ऊंचा हुआ है, जिससे हम जो है और भी आगे और भी कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं। ये इस महोत्सव का सिर्फ यही एक उद्देश्य है।